चलो अब सीजी बोर्ड कक्षा दसवीं के अध्याय बारह को देख लेते हैं। तो अध्याय बारह में है वृत्त एवं स्पर्श रेखाएं दिए हुए हैं। तो इस अध्याय के डायरेक्ट हम प्रश्नावली के प्रश्नों पे चलते हैं। तो प्रश्नावली एक के पहला प्रश्न देख लेते हैं। वृत्त की जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए। यदि पहला प्रश्न यहाँ पे दिया है त्रिज्या बराबर तेरह सेंटीमीटर तथा जीवा की केंद्र से दूरी बारह सेंटीमीटर है, और दूसरा यहाँ पे दिया त्रिज्या बराबर पंद्रह सेंटीमीटर तथा जीवा की केंद्र से दूरी नौ सेंटीमीटर यहाँ पे दिया हुआ है। तो अगर हम यहाँ पे एक प्रश्न को बना लेते हैं तो दूसरा प्रश्न ऑटोमेटिकली बन जाएगा। बनाना कैसे है तो मैं आपको पूरा सिखा दूंगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, वृत्त खींचेंगे। क्यों? क्योंकि ये यहाँ पे वृत्त का बात, यहाँ पे वृत्त की जिक्र हुआ है ना, तो हम क्या करेंगे, वृत्त पहले खींचेंगे। चलो वृत्त बना लेते हैं, ठीक है। ये रहा एक वृत्त, ठीक है, गोल तो नहीं है पूरी तरह से, लेकिन आप इसे समझो वृत्त है। अब इस वृत्त में हम खींचेंगे जीवा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जीवा का जिक्र किया है और जीवा वाला जीवा ही ज्ञात करना है, ठीक है। तो हम जीवा बना लेते हैं। और जीवा को आप कहाँ बना सकते हो, आप यहाँ भी ऐसे भी ऐसे ऐसे या ऐसे भी बना सकते हो, कैसे भी बना सकते हो, लेकिन सबसे आसान है अगर वहां पे कहीं भी चित्र नहीं दिया जीवा वाला, ठीक है, या फिर वृत्त का चित्र नहीं दिया है, तो आप हमेशा जीवा कहाँ बनाना, नीचे में बनाना, ठीक है। ये याद रखना, हमेशा यहीं पे बनाना है आपको, जिससे क्या होगा, प्रश्न को हल करने में आसानी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या बना लिया, जीवा। अब पहला प्रश्न में देखो त्रिज्या बराबर कितना दिया है, तेरह सेंटीमीटर। और यहाँ पे एक चीज मैं भूल गया हूँ, ठीक है, केंद्र पहले लिखना, यहाँ पे केंद्र सबसे पहले बनाना है, ठीक है, ये इसका केंद्र है। उसके बाद आप जीवा खींचोगे, जीवा के बाद देखो आगे अब आते हैं प्रश्न में क्या आ गया, तेरह सेंटीमीटर त्रिज्या। तो जब भी त्रिज्या का जिक्र होगा ना, तो त्रिज्या को आप किससे मिलाओगे, यहां से जीवा के शुरू बिंदु से। आप यहाँ चाहे यहां से मिलाओ चाहे यहां से, ठीक है, दोनों में से कोई भी साइड, लेकिन यहां से यहां आप मिलाओगे तो ये पता चल गया कि ये एक त्रिज्या है, ठीक है। त्रिज्या को हमने मिला लिया तथा जीवा के केंद्र से दूरी कह रहा है। अब ये जीवा, ये क्या हो गया, ये केंद्र है और ये जीवा है, तो दोनों के बीच की दूरी, तो ये रहा दूरी, इसको भी हमने मिला लिया। अब मानों को रख लेते हैं, तो ये हो गया तेरह सेंटीमीटर, ये हो गया बारह सेंटीमीटर। अब इनके नाम दे देते हैं, ए इसका नाम मैं दे दिया, बी इसको, सी इसको और इसको डी नाम दे दिया, ठीक है। अब यहाँ पे इस प्रश्न में हमें क्या ज्ञात करना है, जीवा की लंबाई। तो जीवा की लंबाई हम तभी ज्ञात कर सकेंगे जब हमारे पास एसी का मान होगा। तो एसी का मान कैसे निकालते हैं, तो एसी का जो मान ज्ञात करते हैं वो ज्ञात करते हैं पाइथागोरस प्रमेय से। आप याद रखना, ठीक है, जब भी त्रिज्या की, जब भी त्रिभुज की बात हो, ठीक है, तो त्रिभुज वाले, त्रिभुज वाले टॉपिक में हमेशा पाइथागोरस प्रमेय ही लगता है। अगर आपको कर्ण का मान निकालना है, लंब का मान निकालना है या आधार का, इन तीनों में से कोई एक मान गायब रहेगा और उनमें से इन तीनों में से कोई एक मान निकालोगे तो हमेशा वहां पे क्या लगाना है आपको, पाइथागोरस प्रमेय सूत्र लगाना है। और ये सिर्फ त्रिज्या, सॉरी, त्रिभुज बेस, त्रिभुज बस में ही लगता है, ठीक है। तो आपको पाइथागोरस प्रमेय यहाँ पे लगाना है। तो चलो शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, ठीक है, त्रिभुज, क्या त्रिभुज बन रहा है, ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी में, ठीक है, क्या क्या मान बना है, तो देखो ए से बी, यहाँ पे लिखो ए बी बराबर कितना है, बारह सॉरी तेरह सेंटीमीटर, ठीक है। ए से बी कितना है, तेरह सेंटीमीटर। इसके बाद बी से सी देखो, बी से सी बराबर बारह सेंटीमीटर, और हमें ज्ञात क्या करना है, ए से सी का मान हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो ये मान हमें ज्ञात करना है अभी, और जो हमें मेन मान ज्ञात करना है उसको भी हम लिख लेते हैं। तो ए से डी, ए से डी हमारा मेन है, क्योंकि यही मान क्या है, यही है जीवा, और इस प्रश्न में हमें जीवा ज्ञात करने के लिए कहा है, ठीक है। तो ये दोनों मान अभी निकालना है। अब यहाँ पे हम लगा देते हैं पाइथागोरस प्रमेय। तो यहाँ पे लिखो पाइथागोरस प्रमेय, ठीक है, पाइथागोरस प्रमेय। पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र क्या होता है, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। अब यहाँ पे कर्ण कौन है, तो कर्ण जो होता है वो देखो यहाँ पे सबसे बड़ी भुजा, तो सबसे बड़ी भुजा हमेशा कर्ण होता है ना, मतलब यही, ठीक है। तो देखो जो त्रिज्या यहाँ पे बना है वही क्या होगा, कर्ण होगा। तो ए बी, तो यहाँ पे लिखो ए बी का वर्ग, लंब क्या होगा, लंब होगा बी सी, और आधार क्या होगा, ए सी, ये रहा ए सी। मानों को रख दो, ए बी का मान कितना है, तो देखो ए से बी का मान तेरह है, तो ये हो गया तेरह का वर्ग कर देंगे, बराबर बी सी का मान देखो, बी सी का मान बारह है, बारह का वर्ग, और हमें ए सी का मान ज्ञात करना है, ठीक है। थोड़ा सा है तो यहाँ पे बगल में कर लेते हैं इसको हल। इसके बाद तेरह गुणी तेरह दो बार कहेंगे, मतलब तेरह का वर्ग है तो कितना हो जाएगा, वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा। बारह का कितना होगा, एक सौ चौवालीस हो जाएगा, प्लस ए सी का वर्ग है, क्योंकि इसका मान हमें ज्ञात करना है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। चलो अब क्या करेंगे, इसको इस पर पक्षांतर कर देंगे, तो ये चिन्ह क्या हो जाएगा, यहाँ से इस साइड आके माइनस बन जाएगा, तो ये माइनस हो गया, और यहाँ पे बचा क्या, ए सी का वर्ग बचा। घटा दो तो घटाने पर यहाँ पे पच्चीस बचेगा, और ये हो गया ए सी का वर्ग। यहाँ पे ए सी से वर्ग हटाएंगे तो अंडर रूट कहाँ लग जाएगा, पच्चीस में आ जाएगा। यहाँ तक समझ में आया। अब अंडर रूट से इसे बाहर निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, पाँच आ जाएगा, और ये हो जाएगा ए सी, ठीक है। तो ए सी का मान कितना प्राप्त हो गया, पाँच प्राप्त हो गया। यहाँ तक समझ में आ गया। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो अब ए सी का मान पाँच। अब हमें ए डी के मान को निकालना है। चलो अब समझो यहाँ पे, ठीक है, ए डी का मान कैसे निकालोगे, तो देखो यहाँ पे ए डी बराबर, ठीक है, ए डी बराबर क्या क्या हो सकता है, ए, यहाँ पे ए डी बराबर ए से सी प्लस सी से डी, ठीक है, यही होगा ए डी बराबर जी। अब यहाँ पे मैं आपको बता देता हूं ए सी बराबर है सी डी के, तो देखो यहाँ पे क्या हो गया, ए सी बराबर है सी डी, मतलब ए सी जितना है उतना ही सी डी है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे इसके मान को रख सकते हैं। कैसे रखोगे, देखो ए डी बराबर ए सी प्लस ए सी, ठीक है, ए सी प्लस ए सी हो गया, तो ये हो गया ए डी बराबर, यहाँ पे इसका भी मान पाँच और इसका भी मान पाँच, दोनों का मान पाँच हो गया, ठीक है, दोनों का पाँच, मान पाँच हो गया, क्या हो गया, दोनों का मान जुड़ गया, तो ये कितना हो गया, दस हो गया। और यही क्या है इसका आंसर, यही हमें ज्ञात करना था इस प्रश्न में। तो दस सेंटीमीटर जीवा प्राप्त हुआ। समझ में आया ये प्रश्न? चलो आगे देखते हैं। इसके जो दूसरा प्रश्न है आपसे बन जाएगा ना, आप बना के देखना, कुछ नहीं करना है आपको, बस क्या करना है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको क्या करना है, दूसरा प्रश्न में जो त्रिज्या है इसको पंद्रह लिखना है और यहाँ पे जो मान है, ठीक है, इसको आपको नौ करना है, बस बाकी हल सेम रहेगा, कुछ नहीं करना है, बाकी सब चीज सेम टू सेम रहेगा, ठीक है। तो आप लोग ट्राई करना है, बन जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न में चले, चलो अगला देखते हैं। दूसरा प्रश्न क्या है, दूसरा प्रश्न है वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए यदि जीवा की लंबाई तथा केंद्र से दूरी दिया हुआ। इस बार देखो जीवा की लंबाई मतलब जीवा का मान दिया हुआ है और केंद्र से दूरी दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पे त्रिज्या नहीं दिया है ना, इस बार त्रिज्या ज्ञात करना है, तो त्रिज्या का मान यहाँ पे ज्ञात करना है। तो जीवा और जो केंद्र की दूरी है वो कितना है, ठीक है, तो यहाँ पे दिया दोनों प्रश्न में देखो आठ सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर, और यहाँ पे चौदह सेंटीमीटर और चौबीस सेंटीमीटर, दो मान दिए हुए हैं, ठीक है। दोनों को हल करना है बारी बारी से। तो पहले पहले प्रश्न को देख लेते हैं, दोनों प्रश्न बहुत आसान आसानी से बन जाएगा, ठीक है, बस आपको समझना है, ठीक है। तो देखो कैसे हल करना है, सेम है पहले प्रश्न जैसे हमने हल किया वैसे इसको भी हल करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम एक वृत्त बनाएंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे एक वृत्त बना लेता हूँ, ठीक है, वृत्त छोटा, चलो जैसा भी बने कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये एक वृत्त है, इसमें हमें क्या करना है, जीवा की बात हुआ है मतलब हमें सबसे पहले जीवा और यहाँ पे केंद्र देना है, ठीक है। तो जीवा और केंद्र हमने दे दिया। इसके बाद त्रिज्या का मान हमें पता नहीं, लेकिन त्रिज्या तो हमें खींचना है, तो हम क्या करेंगे, त्रिज्या को मिला लेते हैं, ठीक है। ज्ञात भले करना है इसके मान को, लेकिन आपको खींचना ही होगा त्रिज्या को। इसके बाद क्या है, इन दोनों के केंद्र से बीच की दूरी निकालना है जीवा से, तो ये रहा इसकी दूरी, ठीक है। अब यहाँ पे जो जो मान दिया है उसको लिख लेते हैं। तो यहाँ से यहाँ की दूरी, चलो पहले ए बी सी और ये डी, ए से डी का जो मान है, ठीक है, यहाँ से यहाँ जीवा की मान है ये आठ सेंटीमीटर है, तो आठ, यहाँ पे देखो ये आठ सेंटीमीटर है, और यहाँ पे बी से जो सी का मान है वो कितना दिया हुआ है, तीन सेंटीमीटर दिया है, दूरी है ना, तो ये तीन सेंटीमीटर है, ठीक है, ये तीन सेंटीमीटर। और हमें क्या निकालना है, ए सी का मान निकालना है। तो कैसे ज्ञात करोगे, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसे दो अलग अलग हिस्सों में बांट लेंगे, क्योंकि ये पूरा पूरा हिस्सा है ना। तो ए से डी का मान कितना दिया है, यहाँ पे लिखो ए डी बराबर आठ सेंटीमीटर दिया हुआ है। हमें चाहिए ए सी, चलो यहाँ पे पहले मैं लिख लेता हूँ, फिर से ए डी लिख लेता हूँ। ए डी बराबर क्या होता है, ए डी बराबर होता है A C plus C D होता है, ठीक है। आगे हल करो तो ये हो गया ए डी बराबर, यहाँ पे एक सेकंड ना, यहाँ पे लिखो ए सी जितना है उतना ही सी डी है, ठीक है, ऐसे आपको लिखना है, ए सी जितना है उतना ही सी डी है। तो यहाँ पे हो जाएगा ए डी बराबर A C plus C D, sorry A C plus A C हो जाएगा, ठीक है, ए सी प्लस ए सी, क्यों, क्योंकि दोनों का मान सेम है तो हम दोनों के मान को एक जैसा लिख सकते हैं। तो ये हो गया ए डी बराबर दो ए सी, ठीक है, दो ए सी हो गया। अब एडी के मान को रख दो, तो एडी का मान कितना है, देखो एडी का मान आठ है, तो यहाँ पे हमने आठ रख दिया, और ये दो जो है इसको तिर्यक गुणक रूप में कहाँ पे आ गया, नीचे में बचा क्या, यहाँ पे ए सी बचा। तो यहाँ पे देखो कट जाएगा, कितना आ गया, चार ए सी आ जाएगा, ठीक है, चार का मान आ गया, ए सी का मान चार आ गया। तो यहाँ पे जो मान है वो कितना आ गया, चार प्राप्त हो गया। यहाँ तक समझ में आया, ठीक है, यहाँ का मान कितना प्राप्त हो गया, चार प्राप्त हो गया। अब आगे क्या करेंगे, अब हम पाइथागोरस प्रमेय लगाएंगे। तो यहाँ पे लिखो पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है, बहुत ही आसान प्रश्न है, आसानी से बन जाएगा ये आप लोगों से, ठीक है। पाइथागोरस प्रमेय का सूत्र क्या होता है, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। कर्ण का मान देखो यहाँ पे देखो, सबसे बड़ी भुजा जो त्रिज्या है वही निकालना है, वही कर्ण है, तो इसका मान तो दिया नहीं है, तो हम क्या लिखेंगे, ए बी का वर्ग लिखेंगे। लंब का मान देखो, तो लंब का मान देख लो, यहाँ पे लंब क्या है, बी सी है, ठीक है, चलो बाद में मान रखेंगे, पहले इसको लिख लेते हैं बी सी, और ए सी क्या है, आधार है, तो ये हो गया ए सी का वर्ग। थोड़ा सा बाकी इसको बगल में हल कर लेते हैं। अब यहाँ पे मैं ए बी का मान तो दिया नहीं, जो ज्ञात करना है उसे जैसा है वैसा रख देते हैं, ठीक है, लेकिन बी सी का मान दिया है, बी सी का मान कितना है, तीन, तो ये हो गया तीन का वर्ग। ए सी का मान कितना है, चार, तो ये हो गया चार का वर्ग। फिर आगे हल करते जाएंगे, ए बी का वर्ग ये नौ हो जाएगा और ये हो गया सोलह हो गया। यहाँ पे ए बी का वर्ग बराबर ये दोनों जुड़ गया पच्चीस, ए बी बराबर यहाँ पे अंडर रूट यहाँ पे आ गया, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही हम वर्ग हटाएंगे तो ये क्या होगा, अंडर रूट यहाँ पे लग जाएगा। अब यहाँ पे ए बी बराबर यहाँ से कितना निकाल सकते हैं, पाँच पंचे पच्चीस, तो पाँच गुणित पाँच मतलब पाँच बाहर आ गया, तो ए बी का मान कितना आ गया, पाँच आ गया। तो ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर, यही क्या है इसकी त्रिज्या है, यही आंसर है, ठीक, समझ में आ गया। तो इस तरह से प्रश्न को बनाया जाता है, समझ में आया ना। ये बहुत ही आसान प्रश्न है, पहला प्रश्न और दूसरा प्रश्न सेम टू सेम हल हुआ है, बस उसके मानों को चेंज किया है, किसी में जीवा ज्ञात करने के लिए कहा है और किसी में त्रिज्या ज्ञात करने के लिए, और किसी में केंद्र और जीवा के बीच की दूरी भी कहेगा, तो सेम ऐसे ही हल होगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको बनाना है। अब दूसरा प्रश्न आप आसानी से बना सकते हो, बस क्या करना है, आपको मान चेंज करना है। मान क्या क्या चेंज होगा, यहाँ पे जो मान है आठ ना, उसके जगह में आप इस बार चौदह रखोगे, और यहाँ पे जो यहाँ पे बीसी जो मान दिया उसके स्थान पे आप चौबीस रखोगे, ठीक है, इसके स्थान पे चौबीस और इसके स्थान पे चौदह। उसके बाद आप बना के देखो आपसे बन जाएगा, ठीक है। तो बाकी जो प्रश्न है उसको मैं आपको नेक्स्ट पार्ट में बनाऊं, बताऊंगा।